नमस्ते बच्चों आपका कक्षामी स्वागत है आज हम हमारे स्पर्ष भाग एक से रैदास इसके पद पढ़ेंगे तो क्या है वो हम इस पद से जानेंगे रैदास नाम के विख्यात संत रविदास का जन्म सन 1388 और देह वसन सन 1518 में बनारस में ही हुआ यानि ये जो पद लिखे हैं इनका नाम है रैदास और ये एक संत थे और उनका नाम रविदास था और उनका जन्म 1388 और उनका देह वसन यानि मृत्यू सन 1518 में यानि लगबग देखो आप 100 साल के उपर के हो गए थे तबी इनकी मृत्यू हो गए थे ऐसा माना जाता है इनकी ख्याती से प्रभावित होकर सिकंदर लोदी ने इने दिल्ली अपने आने का निमंतर भेजा था यानि उनकी प्रसद्दी या बहुत मशूर थे ख्याती यानि बहुत मशूर थे और उनसे प्रभावित होकर जो दिल्ली के गद्दी पे बैठने वाला जो सिकंदर था उने ने उनको दिल्ली में निमंत्रन यानी बुलाया था मद्ययुगीन सादकों में रैदास का विशिष्ट स्थान है कबीर की तरह रैदास भी संत कोटी के कबियों में गिने जाते हैं कबीर, अपने नाम सुनाओन हुका कबीर के दोहे कबीर हमने इससे पहले भी कबीर के बारे में जाना था कि कबीर की तरह ही ये रैदास भी संद कोटी में गिने जाते हैं मुर्ति पूजा, तिर्थ यात्रा जैसे दिखावे में रैदास का जरा भी विश्वास मता वह वेक्ति की अंतरिक्त भावना और आपसी भायचारों को ही सच्चा धर्म मानते थे रैदास ने अपनी काबे रचनाओं में सरल, वेमहारी, ब्रजवाशा का प्रयोग किया है जिसमें अवदी, राजस्थानी, खड़ी, बोली, उर्दू, फार्सी की शब्दों का भी मिश्वन है रैदास को उपमा और औरूपक अलंकार का विशेश प्रिय है सीदे साधे पदों में संतकवी ने रुदे के भाव बड़ी सफाई से प्रकट किये है इनका आत्म निवेदन, देन, भाव और सहर्भक्ती पाठक के रुदे को उद्वेलित करती है रैदास के 40 पद सीखों के पवित, धर्म गरंथ, गुरु गरंथ, साहाप में भी सम्मलित किया है यहां रैदास के दो पद दिये गए है पहले पद में प्रभु जी, तुम चंदन, हम पानी, में कभी अपने आराध्य को याद करते हुए, उनसे अपनी तूलना करते हैं उसका प्रभु बहार कही किसी मंदिर या मस्जित में नहीं विराजता, वर्नों उसके अंतहे में ही सदा विद्यमान रिता है और यही नहीं वो हर हाल में, हर काल में उससे स्रेश्ट और सरवरुन संपन्न है तो वो इन पदों के जरीय हमें बताने चाहते हैं कि प्रभु कहीं पर नहीं है प्रभु ना मस्जित में हैं ना मंदिर में हैं वो हर एक इंसान के मन में हैं इसलिए ये रैदास सिर्फ एक दुसरे से प्रेम करो यहीं हमें वो सीख देते है